सो हेलो हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वंडरफुल चैनल पर जिसका नाम है NCERT solution by Vedantu. इस चैनल के अंदर हम क्या करते हैं, हर एक क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप डेफिनेटली इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। पढ़ते हैं क्वेश्चन को, सॉल्व करते हैं और इस जीवन को आसान बनाते हैं। चलिए क्वेश्चन को पढ़ा जाए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है बच्चों कि a particle starts from the origin at t is equals to zero seconds with a velocity of ten j metre per second. तो इनिशियल वेलोसिटी जो दी हुई है पार्टिकल की वो है ten J metre per second. बहुत बढ़िया। And it moves in X Y plane with a constant acceleration of this metre per second square. बहुत बढ़िया, एक्सेलरेशन दिया हुआ है eight i cap plus two j cap metre per second square. बहुत बढ़िया, आ गया बात। पहले पार्ट में निकालना है at what time the x coordinate of the particle is sixteen metre and what is the y coordinate at that time when the x coordinate is sixteen metre. तो पहले पार्ट को सॉल्व करते हैं भाई। डिस्प्लेसमेंट के बारे में पूछ रहा है तो आपको पता है डिस्प्लेसमेंट होता है U T plus half A T square. बहुत बढ़िया, आराम से देखिए। यू क्या है, ten, ten j cap, ten j cap into t, या मैं सीधे सीधे लिख देता हूँ टेन टी जे कैप। बहुत बढ़िया, plus half A T square, A की जगह मैं लिख देता हूँ eight i plus two j t square. Two से इसको अंदर डिवाइड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा ten t j cap plus four i cap plus j cap t square. क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, यहाँ पर अगर डिस्प्लेसमेंट को हम लिखना चाहें तो यहाँ पर मैं डिस्प्लेसमेंट को लिख देता हूँ ten t j cap plus four i cap t square plus j cap t square. तो हम आई और जे वाले टर्म्स को एक साथ करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगले पेज पे चले जाते हैं, तो यहाँ से आ जाएगा ये वाला जे टर्म और ये वाला जे टर्म एक साथ हो जाएगा, ये वाला जे टर्म और ये वाला जे टर्म एक साथ हो जाएगा, और इस तरीके से हम लिख सकते हैं four i cap t, four t square i cap, ठीक है, four t square i cap plus ten t j cap plus j cap t square, t square j cap आप लिख लो, कोई भी, दोनों बातें एक ही है, ठीक है। तो इसको आसानी से हम लिख सकते हैं four t square i cap plus ten t plus t square j cap. बहुत बढ़िया, ये हमारा एक्सप्रेशन हो गया डिस्प्लेसमेंट का, ये हमारा एक्सप्रेशन हो गया डिस्प्लेसमेंट का। बहुत ही बढ़िया बात हो गई। टाइम के साथ डिस्प्लेसमेंट ऐसे वेरी करेगा। हमसे ये पूछ रहा है कितने समय बाद एक्स कोऑर्डिनेट जो डिस्प्लेसमेंट का है वो 16 मीटर होगा। कितने समय बाद एक्स कोऑर्डिनेट 16 मीटर होगा। एक्स कोऑर्डिनेट क्या है डिस्प्लेसमेंट का? हमने कहा ये जो आई के साथ है ये एक्स कोऑर्डिनेट है। हमने कहा एक्स कोऑर्डिनेट जो है एस As a function of x it is four t square i cap. बहुत बढ़िया। हमें चाहिए इसका जो मैग्नीट्यूड है 16 हो जाए, four t square i cap, इसका मैग्नीट्यूड क्या हो गया, हमने कहा ये वेक्टर है, इसका जो मैग्नीट्यूड एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है ये केवल फोर टी स्क्वायर हो गया। ये हमें चाहिए 16, यानी कि टाइम जब 2 सेकेंड होगा तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्प्लेसमेंट है वो आपका 16 मीटर हो जाएगा। और पूछ रहा है इस समय पर y के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट कितना होगा ये भी बताओ। तो y के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट है इतना, डिस्प्लेसमेंट अलॉन्ग y vector कितना है भाई, हमने कहा ten t plus t square j cap. इसका मैग्नीट्यूड आप क्या बोलोगे, मैग्नीट्यूड हो गया ten t plus only t square. अब कितने इसी समय पर डिस्प्लेसमेंट कितना होगा 2 सेकेंड्स पर, ten into two plus two square, ten into two plus two square, it is twenty plus four which is twenty four metre. यानी कि वाई एक्सिस पर पार्टिकल कितनी दूरी पर होगा, 24 पर, और एक्स एक्सिस पर जब 16 मीटर पर है तब वाई एक्सिस पर ये 24 पर होगा। ठीक है, तो पहला वाला पार्ट हमारा डन हो गया है। सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, सेकंड पार्ट में कह रहा है बच्चों what is the speed of the particle at that time. Second part में क्या कह रहा है, what is the speed of the particle at that time. तो फटाफट देख लेते हैं सेकंड पार्ट को कैसे करेंगे। तो स्पीड निकालने के लिए आप क्या करोगे, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर को डिफरेंशिएट कर दोगे। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर मैं आपके लिए फिर से लिख देता हूँ। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर यहाँ पर कितना लिखा हुआ है मेरे बच्चों, लिखा हुआ है displacement vector it is four t square i cap, four t square i cap plus ten t plus t square j cap, ten t plus t square j cap. Displacement vector दिया हुआ है, क्या वेलोसिटी वेक्टर निकाला जा सकता है? हमने कहा भाई इसको डिफरेंशिएट करके वेलोसिटी वेक्टर आ जाएगा d s by d t, ये हो जाएगा eight t i cap plus, इसको डिफरेंशिएट करिए, ये बना ten plus two t j cap. ये आपका वेलोसिटी वेक्टर हो गया। ठीक है, सवाल में आपसे क्या कह रहा है कि what is the speed of the particle at that time. तो भैया t is equals to two second पर जब सारी चीजें हो रही थी, जब ये 16 मीटर पे था, तो अब वेलोसिटी कितनी होगी? तो हमने कहा velocity, velocity at t is equals to two, यहाँ पर t is equals to two डाल दीजिए तो ये बन जाएगा eight into two i cap plus ten plus two into two j cap which is sixteen i cap plus fourteen j cap. ये हो गया velocity at t is equals to two in the vector format. अगर आपको कह रहा है कि मैग्नीट्यूड क्या हो गया, what is the speed of the particle at that time, तो स्पीड पूछ रहा है। ये हमने क्या निकाला है, velocity at t equals to. Speed क्या होता है, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। तो स्पीड क्या हो जाएगा, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड टी इक्वल्स टू पर क्या होगा, अंडर रूट ये वाले एक्स कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस वाई कोफिशिएंट का square. So under root sixteen square plus fourteen square, sixteen का स्क्वायर क्या होता है 256, सिक्सटीन का स्क्वायर कितना होता है 256 और 14 का स्क्वायर कितना होता है 196, राइट। इसको अगर हम ऐड कर मारें और फिर हम अंडर रूट ले लें तो हमारे पास फाइनल आंसर निकल करके आ जाएगा। ऐड कर दें और कितना हो जाएगा, छः छः और छः बारह, ठीक है, और पाँच चौदह और ये पाँच और ये हो जाएगा फोर, ठीक है। अंडर रूट 452 आपके मेरे हिसाब से इसका आंसर हो जाना चाहिए। इतने मीटर पर सेकेंड ये हो जाएगी स्पीड, इतने मीटर पर सेकेंड स्पीड हो जाएगी और यही आपका आंसर है, यही आपका आंसर है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन रह गया हो तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हम उस कमेंट, हम उस कमेंट को रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ये था इस वाले क्वेश्चन का आंसर। मूव करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 पर और सीखेंगे इस चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 19। अभी तक अगर आपने चैप्टर को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली आप आगे बढ़कर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को समझते हैं।